रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि आज रात से इस राशि वालों पर धन लुटाएंगे महादेव। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में उन राशि वालों के बारे में बताने वाली हैं जिन पर हो चुकी है भगवान भोलेनाथ जी की कृपा। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि आज रात से इनके ऊपर अचानक दुखों का नहीं बल्कि अपार खुशियों का पहाड़ टूट पड़ेगा। बता दें कि इन लोगों को अपने दैनिक जीवन में अनेक प्रकार के बड़े-बड़े परिवर्तन अब देखने को मिलेंगे। दोस्तों, बता दें कि अब आप अपने जीवन में भगवान भोलेनाथ की कृपा से अपार सफलताएं अर्जित करते हुए आगे बढ़ेंगे। शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में किए गए प्रयास आपके सफल होंगे। जितना आप गरीब और ज़रूरतमंद लोगों की भलाई करेंगे, उतनी ही तेज़ी से प्रगति करते हुए आप कामयाबी की ओर आगे बढ़ेंगे। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि आने वाले सोमवार से आपके ऊपर अचानक खुशियों का पहाड़ टूट पड़ेगा। आप अपने जीवन में अपार सफलताएं अर्जित करने में कामयाबी हासिल करेंगे। आपके जीवन में आपको नई सफलता मिलने के योग अब बन रहे हैं। अगर आप किसी को पसंद करते हैं और अपने प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो आपके लिए यह समय सबसे अच्छा रहेगा। दोस्तों, आपके सच्चे प्यार के मिलने की संभावना अब नज़र आ रही है। आपको बता दें कि भगवान भोलेनाथ अब आपसे प्रसन्न हो चुके हैं और दोस्तों, सच्चे मन से भगवान भोलेनाथ की पूजा करके शुरू किया गया कार्य आपका ज़रूर अब सफल होगा। इनकम के क्षेत्र में आपकी वृद्धि होगी। अगर आप मन लगाकर प्रयास करेंगे तो आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। दोस्तों, अब चलिए आपको हम बता देते हैं कि आखिर हम वह कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जिनके बारे में यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय भोलेनाथ ज़रूर लिख दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बता दें कि सबसे पहली जो राशि है वह है तुला राशि।
दोस्तों, बताना चाहेंगे कि भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आपका रुका हुआ धन आपको वापस प्राप्त हो सकता है। बता दें कि आपके कारोबार में अब वृद्धि होगी, नौकरी के क्षेत्र में आपका अधिकार बढ़ेगा। शेयर मार्केट से जुड़े हुए लोगों को इस दौरान अच्छा लाभ मिल सकता है। वैवाहिक जीवन आपका इस दौरान बेहतर रहेगा। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान और प्रतिष्ठा भी आपकी बढ़ेगी। दोस्तों, अगली राशि है वृषभ राशि। बता दें कि इन राशि वाले लोगों की लव लाइफ अब अच्छी रहने वाली है। बच्चों की तरफ से आपको खुशियां प्राप्त होंगी। मित्रों का पूरा आपको सहयोग मिलेगा। आपको अपने व्यापार में भी भारी मुनाफा मिल सकता है। आपकी राशि वालों का आने वाला समय बेहद ही ज़्यादा शानदार और लाभप्रद रहने वाला है। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है कन्या राशि। बताना चाहेंगे कि कन्या राशि वाले लोगों के लिए आने वाला समय काफ़ी ज़्यादा शुभ रहेगा। भगवान महादेव की कृपा से नौकरी पेशा वाले लोगों को पदोन्नति मिल सकती है। इसके अलावा वेतन में भी बढ़ोतरी आपकी हो सकती है। इस समय आप महादेव का नाम लेकर जिस भी कार्य की शुरुआत करेंगे उसमें आपको सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता। पैसा संबंधित सभी परेशानियों का हल अब आपको मिल जाएगा। दोस्तों, बता दें कि अगली जो राशि है वह है कुंभ राशि। बता दें कि इस सोमवार से महादेव की कृपा दृष्टि आपके ऊपर सबसे अधिक बनी रहेगी, जिससे कि आपको व्यापार के क्षेत्र में अचानक धन लाभ होने की पूरी पूरी संभावना नज़र आ रही है। और दोस्तों, अब आप महादेव की कृपा से माला माल भी हो जाएंगे। आपको अपने घर में सभी का प्यार एवं सपोर्ट मिलेगा, जिससे आप समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब रहेंगे। महादेव की कृपा से आपके जीवन में आने वाले सभी कष्टों का निवारण होगा। पारिवारिक मसले पर आपको अचानक यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा करना आपके लिए इस दौरान लाभदायक रहेगा। हालांकि दोस्तों, यात्रा करते समय आप वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है मकर राशि। बताना चाहेंगे कि आपकी मधुर वाणी इस दौरान दूसरों को आपकी तरफ आकर्षित करेगी, जिससे आप समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब रहेंगे। बता दें कि इस दौरान आपका समाज में मान सम्मान व प्रतिष्ठा में आपकी बढ़ोतरी होगी। विद्यार्थी जीवन के लिए आने वाला समय बहुत अच्छा बीतेगा। आपको शिक्षा के क्षेत्र में अधिक मन लगाने की आवश्यकता है। खास तौर पर नौ, आपके नौकरी के क्षेत्र में चल रहे प्रयास सफल रहेंगे।
दोस्तों, अगली जो राशि है वह है मेष राशि। बता दें कि इस समय आपको थोड़ी सी मेहनत करने पर अधिक सफलता हाथ लगने वाली है। महादेव की कृपा से आपके जीवन में आने वाली तमाम प्रकार की परेशानियां जल्द ही दूर हो जाएंगी। अब महादेव ने आपकी पुकार सुन ली है, जिसकी वजह से अब आप लोगों को अचानक चारों तरफ से धन लाभ और सुख समृद्धि हासिल होगी। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से हर हर महादेव ज़रूर लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।